आज की इस वीडियो में चर्चा करेंगे इन डिसेंट परपोजल मुवी के बारे में जो 1993 के अंदर आये थी उतनी पुरानी मुवी की चर्चा कर रहे हो भाई साथ आज की डेट में बढ़िया मुवी है इसलिए चर्चा कर रहे हैं अब आपने एक जो वर्ड ध्यान से सुने इन डिसेंट रहुए आपको डिसेंट वैवार रखना चाहिए सभ्भे वैवार रखना चाहिए अब उस डिसेंट वर्ड के पहले इन लगाया गया, या फिर कहें एस सब्भे पर्पोजल प्रस्ताव दिया जाता है, नाम से समझ जाओ कि मूवी के अंदर क्या होने वाला है, अब जो इस मूवी की स्टोरी है, आपने कहीं न कहीं बॉलिवूड की मूवीज में वो देखी होगी, डेफिनिटली आपने देखी होगी, क्या बॉलिवूड को साइड में आते हैं, फोकस करते हैं इस मूवी के उपर, जो इसमें कहानी आपको देखने को मिलने वाली है, एक कपल है, जिसमें एक डैविड जो एक पती है, डाइना जो एक वाइफ है, दोनों की शादी को काफ़े टाइम हो गए, अच्छे से वो अपनी दाइना जो रही हैं, पैसे देने ही होंगे एक बैंक वालों को, तो यहाँपर इनको एक परपोजल आता है, या फिर यह जहाँपर भी जाते हैं, को एक परपोजल दिया जाते एक बहुत ज़्यादा अमीर अती अमीर व्यक्ति जोन के द्वारा कहते है कि देखो भई डाइना को कहते है कि अगर तुम मेरे साथ एक रात गुजार लेती हो और इसके बदले में मैं तुझे एक मिलियन डॉलर दूँगा 1990s की बात करो बहुत ज्यादा एक बड़ी रकम होती है तो डाइना को कहते है देखो एक मिलियन डॉलर मिलेंगे एक रात गुजार लो और उसके बदले में आपको कोई कोश्चन नहीं पूछने होंगे मतलब एक agreement वाली वह बात करता है यहां पर अब मैं उस वक्त सोच रहाता है कि जब मूवी में हमें देखने को मिलती हैं तो भाया husband से सीधा move forward देता है इसमें ऐसा कुछ होता नहीं टेंशन नहालो मैं आपको को spoiler नहीं दे रहा हूं इतनी सारी चीजें तो आपको वैसे ही ट्रेलर में या फिर आमडेपी के उपर सर्च करेंगे तो वहां पर इसके बायों में लिख सुन भी रखी है अब आपको लगेगा कि इसमें नया क्या देखने को मिलेगा अगर आप देखें तो 1990 के टाइम के उस टाइम में यह movie आई हुई है और उस वक्त इस तरे की movie इस तरी का content अगर आप उस टाइम को अगर ध्यान में रखें तो काफी बढ़िया काफी इंटरस लेकिन आपको लगेगी आज की डेट में हमें क्या देखने को मिल रहा है हम 1990 के टाइम को अगर ध्यान में ना रखें तो बेशेक इसमें आपको काफी ज़्यादा इंटरस्ट आएगा ऐसा नहीं है कि आपको बिल्कुल बोर कर देगी situation इसके अंदर ऐसी आती है जो आपका ज्यादा मजा आने वाला है मुझे तो बेशक आया था अगर मैं नेगेटिव चीजों की बात करता हूं इस मुवी के अंदर तो देखो यार एक करेक्टर है जो जो जोन है मुझे उससे कुछ जादा ही expectation थी कि हां यार यह वेक्टी कुछ और हट करेगा यहां पर लेकिन व वो जो चीज है एंडिंग वाली उसमें इतना हमें मजा नहीं आता है तो एक नेगेटिव पॉइंट में इसका एंडिंग और जो जोन का करेक्टर है उसको मैं कह सकता हूं बाकी मुवी चुरुआत से लेकर आखिर तक लगबग आपको एक अच्छा खासा इंट्रस बनाए रखेगी आप बिल्कुल भी बोर फिल नहीं करोगे मुवी के अंदर मैं यह कहूंगा कि न्यूड सीन है डेफिनिटली बच्चों के लिए तो बिल्कुल भी नहीं है तो मेरे तरफ से इस मुवी को मैं देना चाहूंगा 6.5 आफट और 10 अगर आप लोगों ने मुवी लगी और नहीं देखिए तो एक बार तो मैं कह सकता हूं कि वन टाइम आप इसको कंसेडर कर सकते हैं तो बस आज के लिए इतना है रखते हैं इस वीडियो में थैंक्स वर वोचिंग इस वीडियो में जाहें